Good morning, students. मैं आपकी science teacher सोरल सकसिया. और आपको science का fortune 6 second explain करे हूँ. Lesson first, science in everyday life. इसका मतलब है science हमारी daily life. The everyday life मनलब हर दिन हमारा science हमको कैसे impact कर दे है, हमारी daily life. क्या क्या topic कवर होड़े Doncsुबाले हैं? फिरस्ट है definition of science. Science की definition क्या है? साइंट्रिस के इंपोर्टेंस क्या है इंपोर्टेंस साइंस्टिफिक इंवेंशन जो साइंट्रिस ने इंवेंशन किया है में लग होज कि उसकी इंपोर्टेंस क्या है एडवांटेस डिसद्वांटेस और साइंस और साइंस और साइंस और साइंट्रिफिक एप्रोच ओके इंट्रोडक्शन साइंस एलाओ इपस मैथरट हैं और रिजल्ट होते हैं वो क्या करता है तेजी से और विकली जादा बड़े वाइडली मतलब जादा संख्यान है और तेजी से फैलने के लिए हमारा साइंस हेल्प करता है दा रैपिड स्प्रेड इस दू तो दे पबलिक नीचर अफ साइंस कमबाइन विद टेकनलोजी अफ इनफॉमिशन डिस्पर्जल्स जो रैपिड स्प्रेड तेजी से फैल रही है रैपिड स्प्रेड इस जू टू टू पबलिक नीचर पबलिक नीचर में तेजी से साइंस को फैलने में हमेरी टेकनलोजी विस्तार कर रही है वनलब हम हमारी जो डेली लाइफ है उसमें साइन्स क्या काफी तेजी से फैल चुकी है It is that branch of knowledge which deal in systematic and formulated study coupled with methodical approach, careful observations and experimentations Is that branch of knowledge जो ब्रांच जो हमारी जो नॉलेज की जो ब्रांच है डील इन कैसे डील करती है systematic and formulated study मतलब पहले से तयार की हुई study पर दोनों से मिलके मतलब systematic भी है और पहले से तयार भी है इन दोनों से मिलकर methodical यह मतलब ब्यवस्थित तरीके से carefully observation और experiment तरीके की होती है अगर कोई भी चीज हम science के हिसाब से करेंगे तो वह क्या होगा उसका जो method है उसका जो result है वह क्या होगा widely spread और quickly spread होगा और जो science है वह क्या है systematic है, formulated है, पहले से बाना हुआ है हाना तो हमको उसको क्या है बहुत ज़्यादा और वह किस पर बेस्ट है एक्सपेरिमेंट पर बेस्ट होता है हमको उसको केरफुली अब्जरविशन करना पड़ता है जब हम प्रैक्टिकल करते है तो उसमें हमको को भुए अपने आप नौलेघ करें सकते है टो स्तवी मटायर एक सब्सक्राइब करेंлы पर सबस्क्रा में पर शल्समेंड div97 जाआ कि जन स्काइब करेंड आयाकी आप नौलेघ ना जाठा जायर भी करेंड है और द convention जाठेक्टिकल को स्टरी сказать चुछ अब वेस्ट चुछ चुछ नाओ पिंटिन चोटन पोज की चुछ दिपनाफ प्रचेमिma लॉट उनुटुछी चुछ की दिटाय जाओ यंचेनी अुछ टूट चुछ दिटी जाते हैं लॉट प्रची मेद सीजिए भाइ की प्रची चुछेपी शुल्ट प्रचीम् जो 17 ते 19th century थी इस पर हमारे scientists ने एक nature पर एक law बनाया था law of nature कौन सा law था वो Newton law of motion Newton का motion का law था three motions के इसमें law थे तो इसमें क्या था यह जो एक scientist थे न्यूटन नाम की जो scientist थे वो एक पेड़ के नीचे सो बैठे होए थे अपल के नीचे बढ़े हो थे तब ही अचानक से उस से एक की बात हो गई है तब साइंस क्या हो जुका था अपने आप में साइंस्टिविक मैथर्ड्स को डैबलब कर चुका था अब यहां पर जो हमारे नैच्रल वॉल्ड है किस पार्ट पर डिवाइड हो जुका था फिजिक्स में कैमस्ट्री में जियोलोजी में बाइलोजी मतलब साइंस के कितने पार्ट हो गए हैं चार पार्ट हो गए हैं विजिक्स गैमस्ट्री जियोलोजी और बाइलोजी अब हमें देखना है इसके आगे ब्रांचेज और साइंस